हेलो दोस्तों, स्वागत है एक बार फिर आपका dataflair core Java programming के इस free सर्टिफिकेशन कोर्स में, जहां पर हम आज देखते हैं implementation of abstract class and interface. मैंने अभी आपको कॉन्सेप्ट बहुत अच्छे से क्लासरूम में एक्सप्लेन किया है कि Abstract Class क्या होती है, Interface क्या होता है, Abstract Class हम क्यों बनाते हैं, ओके। लेकिन अब हम बात करते हैं इसके इंप्लीमेंटेशन को लेके। तो यहां पर आप देखिए, हालांकि कॉन्सेप्ट अभी हमने क्लास में समझा है और अच्छे से समझा है, लेकिन किस तरीके से कोड लिखना है ये भी थोड़ा सा एक बार आपको समझ में आ जाएगा। तो यहां पर मैं एक क्लास बनाता हूं जिसका नाम मैंने रखा टेस्ट एब्स्ट्रैक्ट। तो पहले हम एब्स्ट्रैक्ट की बात कर रहे हैं, तो यहां पर हमने नाम रखा इसका test abstract dot Java, right, जिसमें हमारी मेन मेथड होगी, ओके। तो ये तो चलिए मैं डिफाइन कर देता हूं Abstract Class टेस्ट एब्स्ट्रैक्ट, और यहां पर मैंने सिंपली लिख दिया public static void main method string args के साथ, राइट। हमने डिफाइन कर दिया स्ट्रिंग args, okay. और अब आप देखिए, अब मैं अगर इसको, अगर मुझे यहां पर एब्स्ट्रैक्शन अचीव करना है तो हमने क्या देखा था कि सबसे पहले हम एक क्लास बनाएंगे एरिया के नाम से, और इस एरिया नाम की क्लास में हमारे पास एक मेथड है एरिया, लेकिन इस मेथड को हमने यहां पर किस तरीके से डिक्लेयर कर दिया है, एब्स्ट्रैक्ट। तो यदि इस मेथड को मैंने एब्स्ट्रैक्ट बनाया है, it means ये केवल और केवल तब एब्स्ट्रैक्ट हो सकती है जब ये क्लास एब्स्ट्रैक्ट होगी। देखिए आप, अगर मैं भी इसको रन करता हूं तो program will shows an error because abstract method only belongs to abstract class की एब्स्ट्रैक्ट मेथड केवल Abstract Class में ही हो सकती है। देखिए आप, method area is not an abstract and does not overwrite class area, right. तो यहां पर मुझे क्या करना है, इस क्लास को बनाना है Abstract Class, राइट। तो अब इस मेथड को अगर आप एब्स्ट्रैक्ट बनाएंगे नो इश्यू, राइट। लेकिन अब यहां पर आप समझना कि अब मुझे क्या करना है, इसकी इंप्लीमेंटेड क्लास बनानी है। तो यहां पर हमने सर्कल नाम की क्लास बनाई जिसको हमने एक्सटेंड किया किससे, एरिया से, ओके। और ये एक्सटेंड करने के बाद अब मैंने यहां पर इस मेथड को ओवरराइट किया for calculating area of circle, right. तो एरिया ऑफ सर्कल के लिए हमने क्या किया, <clears throat> डबल वेरिएबल ले लिया, डबल सपोज आर, मान लीजिए ये रेडियस मैंने ले ली 12.44, ए हमने लिया, पाई हमने लिया, और पाई की वैल्यू मैंने यहां कर दी 3 पॉइंट सपोज 14, ओके। और अब यहां पर हम कैलकुलेट करेंगे एरिया ऑफ सर्कल। तो हमने सिंपली क्या लिखा, A equal to pi into R into R and then system dot out dot println, अभी मैं इसी में लिख देता हूं एरिया इज, ओके, और ये आपने प्रिंट कर दिया ए को। So this is what you have implemented this area method inside this circle class, और ये हमने कैलकुलेट किया एरिया ऑफ सर्कल। अब मैं इसी क्लास को दोबारा देखिए आप, मैं फिर से इसको इंप्लीमेंट करता हूं, लेकिन कहां पे, रेक्टेंगल में। तो यहां पर हमने लिख दिया एक्सटेंड्स ठीक है, एक्सटेंड्स एरिया, और यहाँ पर इस एक्सटेंड करके हमने इसको फिर से ओवरराइट किया विच इज वॉइड एरिया, लेकिन यहाँ पर मैं अब कोड लिखने वाला हूँ रेक्टेंगल के एरिया की, राइट। तो यहाँ पर आपने फिर से डबल वेरिएबल लिया एल कॉमा डब्ल्यू, ठीक है, और यहाँ पर हमने वैल्यू भी फिक्स कर दी, मान लो इसकी वैल्यू है टेन पॉइंट फाइव, यहाँ पर हमने ले लिया सपोज ट्वेंटी पॉइंट फोर, ओके, और ये ए नाम का वेरिएबल, और यहाँ पर हमने लिख दिया A equal to L into L into width, ठीक है, डब्ल्यू, और ये आपने प्रिंट कर दिया again system dot out dot print line area is this one. तो ये आपने रेक्टेंगल का एरिया कैलकुलेट कर दिया। तो आई होप आप कॉन्सेप्ट ये समझ पा रहे हैं कि ये जो एब्स्ट्रैक्ट मेथड है ये कंपलसरी ओवरराइट होगी सर्कल क्लास में, ये कंपलसरी ओवरराइट होगी रेक्टेंगल क्लास में। अब आप देखिए मैंने ऑब्जेक्ट किस क्लास का बनाया, एरिया का, मैंने लिखा area A equal to new circle, ठीक है, और अब मैं अगर एरिया कॉल करता हूं ए डॉट एरिया, ठीक है, तो आप देखिए अभी मुझे जो एरिया मिलेगा वो मिलेगा सर्कल का, ठीक है। यहां पर आप मैसेज दे दिए एरिया ऑफ सर्कल, और यहां पर हम दे देते हैं एरिया ऑफ रेक्टेंगल, ठीक है। तो देखिए आप, मैं इसको अगर रन करता हूं so I get area of circle here. यहां पर मुझे जो एरिया मिलेगा, अच्छा शायद डबल की स्पेलिंग गलत हो गई है, D O U B L E. Again I run this code and let's, ये देखिए आप area of circle is this this this. लेकिन अगर बाय चांस मैंने यहां पे सर्कल की जगह केवल चेंज कर दिया क्या, रेक्ट, मैंने लिख दिया रेक्टेंगल, तो अब मुझे जो एरिया मिलेगा वो रेक्टेंगल का मिलेगा। यही कहलाता है रन टाइम पॉलीमॉर्फिज्म, जब हम बोलते हैं कि ये देखिए आप सेम मेथड लेकिन आपको कैलकुलेट करके दे रहा है एरिया ऑफ रेक्टेंगल। तो आई होप इस एग्जाम्पल से आप ये समझ पा रहे हैं कि लूजली कपल्ड एप्लीकेशन हम किससे कहते हैं, कि ऐसी एप्लीकेशन जहां आप किसी क्लास पे बाउंडेड नहीं है। क्योंकि आप देखिए यदि मैं डायरेक्टली यहां पर ऑब्जेक्ट बनाता हूं सर्कल क्लास का, कि मैंने लिख दिया circle C equal to new circle, okay, and then I call C dot area, तो फिर तो मैं बाउंडेड हो गया कि सर्कल क्लास का ऑब्जेक्ट सर्कल क्लास की मेथड कॉल करेगा। और ऐसा अगर मैंने मल्टीपल प्लेसेस पे किया है तो ये तो हमेशा एरिया ऑफ रेक्टेंगल ही कैलकुलेट होगा ना। जैसे आप देखिए ना, मैं आपको एक प्रैक्टिकली बताता हूँ, मैंने यहाँ लिखा C dot area, again C dot area, C dot area, C dot area, C dot area, मान लीजिए मल्टीपल टाइम आपने सेम कोड लिखा हुआ है, ओके। तो अब आप देखिए आप बाउंडेड कैसे, every time it calculate area of circle only, और अगर आपको चेंज करना है तो every everywhere you have to change. तो इससे बेटर है मैं क्या करूंगा, यहाँ पे एरिया क्लास का मैंने ऑब्जेक्ट बनाया A equal to new circle, तो अभी जो एरिया कैलकुलेट होगा वो सारे प्लेसेस पे सर्कल का होगा। ये देखिए आप, ठीक है, एक मिनट, एरिया का ऑब्जेक्ट सी के नाम से बना लेते हैं, चलो एरिया ऑफ सी है, ठीक है, वो सी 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 सब जगह लिखा है हमने, ये देखिए आप। लेकिन अगर बाय चांस मैं इस एक लाइन को बदलता हूं, मैंने यहां लिख दिया रेक्ट, तो पूरा प्लेसेस मुझे एरिया कैलकुलेट करके दे देगा रेक्टेंगल का। तो ये एक एग्जांपल से आप समझो, मैं एक प्लेस पे इसको नहीं लिखूंगा, मान लीजिए मैंने मल्टीपल प्लेसेस पे इसको लिखा हुआ है, there are lot of different different pages जहां पर आप एरिया कैलकुलेट कर रहे हैं। मतलब एक एग्जाम्पल है कि लूजली कपल्ड एप्लीकेशन क्यों बनाई जाती है।
ओके, कि टाइटली कपल्ड और लूजली कपल्ड में क्या डिफरेंस है। मैंने आपको कहा ना, ऐसे बहुत से प्लेसमेंट के क्वेश्चन है, ऐसे बहुत से क्वेश्चन हैं जो टॉप मोस्ट इंटरव्यू में पूछे जाते हैं Abstract Class को लेके, जो आपको हमारी TechVidvan की साइट पे मिलने वाले हैं। अगर आप बात करें तो उस पूरे कोर्स को हमने रेडी किया है, जहां पर एक एक टॉपिक को हमने क्लासरूम से कॉर्पोरेट तक पहुंचने के लिए रेडी किया है। आई होप आपको ये कॉन्सेप्ट समझ में आया है कि how to calculate area of circle, के एरिया ऑफ सर्कल हम किस तरीके से कैलकुलेट करेंगे, एरिया ऑफ रेक्टेंगल हम किस तरीके से कैलकुलेट करेंगे यूजिंग Abstract Class, राइट। लेकिन जैसे मैंने आपको कहा था कि सपोज अगर बाई चांस यहां पर एक और कोई क्लास है ना, कि बाई चांस एक क्लास है एबीसी, अब इस क्लास एबीसी में या कोई भी क्लास ले लें, सपोज ए नाम की क्लास है, अब इस ए नाम की क्लास में भी सपोज कोई मेथड है वॉइड शो नाम की, अब इसमें कुछ लिखा हुआ है, मतलब एक एग्जाम्पल आप समझो, मैंने लिख दिया system dot out dot println, ठीक है, दिस इज शो मेथड। अब आपको अगर अपनी क्लास को इन दो क्लास से एक्सटेंड करना है तो Abstract Class से तो कंपलसरी एक्सटेंड करना ही है, लेकिन अगर आपने लिख दिया एक्सटेंड्स ए, तो अब देखिए this program shows an error because you are not allowed to extend a single class with more than one classes. ये देखिए आप, ठीक है, मतलब यहां पर आप एक्सटेंड या चलिए कॉमा मैं हटा देता हूं, अब आप देखिए क्या अब ये अलाउड करेगा, लेट्स सी, ये देखिए आप, because you are not allowed to extend a single class with multiple classes. तो यहां पर अब मुझे अगर मल्टीपल इनहेरिटेंस को अचीव करना है, ठीक है, तो ये तो ठीक है, तो मुझे क्या यूज करना पड़ेगा, Interface का कॉन्सेप्ट। तो आप देखिए सेम एग्जांपल हम Interface के साथ कैसे बनाएंगे, तो यहां पर हमने क्या बोला, ये मैंने लिख दिया टेस्ट Interface, ठीक है, टेस्ट Interface डॉट जावा। अब इसमें हमने बजाय सेम एग्जांपल आप देखो, इसको बजाय Abstract Class बनाने के मैं इसको लेके चलता हूं यहाँ पे, लेकिन मैंने इसको क्या बना दिया, Interface. और अगर मैंने इसको Interface बना दिया तो अब मुझे यहां पर इस मेथड के आगे Abstract लिखने की जरूरत नहीं है, क्योंकि ये मेथड बाय डिफॉल्ट ही कैसी है, Abstract मेथड है, it is a default abstract method. क्योंकि जो मेथड आप Interface में लिखते हैं उसका नेचर ही Abstract होता है, राइट। अगर बाय चांस मैं यहां पर कोई वेरिएबल लिखता हूं, मान लीजिए मैंने लिख दिया डबल पाई इक्वल टू 3.14, तो ये वेरिएबल बाय डिफॉल्ट कैसा होगा, फाइनल वेरिएबल, आप इसको बदल नहीं पाएंगे। अब मैं अगर अपनी क्लास को, मान लीजिए मैंने एरिया क्लास लिखा और इसको अब मैं क्या करूंगा, implements, I just implement this class. यहां पर हमने क्या लिख दिया, इंप्लीमेंट्स एरिया। ये मैंने अपनी क्लास एरिया को इंप्लीमेंट कर दिया, सॉरी क्लास सर्कल, या आपने क्लास सर्कल को इंप्लीमेंट कर दिया। अब अगर आपने इंप्लीमेंट किया है तो आपको कंपलसरी एरिया मेथड को ओवरराइट करना है। तो अब देखिए ये एरिया मेथड तो मैं एज इट इज यहाँ पे ले लेता हूं। मतलब कॉन्सेप्ट हम यहाँ पर ये देख रहे हैं कि बजाय Abstract Class के अगर आप Interface से इंप्लीमेंट करेंगे तो आपके लिए एडवांटेज ये होगा, जो मैंने क्लास में कहा था कि you are allowed to implement a single class with more than one interface. आप एक ही क्लास को एक से ज्यादा Interface के साथ इंप्लीमेंट कर सकते हैं। तो यहां पर आप देखिए मैं सेकंड क्लास बनाता हूं, मान लीजिए सर्कल के बाद मैंने रेक्टेंगल क्लास बनाई है और इसको भी मैंने इंप्लीमेंट किया है सेम, किससे, <clears throat> एरिया से। अब यहाँ पर हमने एरिया मेथड में जो कोड लिखा है वो कोड है calculation of area of rectangle. ये देखिए आप, ये मैंने एरिया ऑफ रेक्टेंगल का कोड लिखा हुआ है ये, ठीक है। तो अब सेम, अब अगर मेन में मैं ऑब्जेक्ट बनाता हूं तो यहां पे हमने लिखा क्लास टेस्ट Interface, ठीक है, और इस क्लास टेस्ट Interface में हमने यहां भी लिख दिया public static void main and then string args, ठीक है। एंड लेट्स सी, मैंने आपको क्या था, an object of an interface is always with the declare object. अब देखिए यदि मैं इसको डिफाइन करता हूं, मान लीजिए मैंने लिख दिया area A equal to new area, कि यदि मैं Interface के ऑब्जेक्ट को डिफाइन कर देता हूं तो ये क्वेश्चन भी आता है, if you define an object of an interface what happened, no doubt error आएगी प्रोग्राम में, because you are not allowed to define an object of interface. ये देखिए आप, ठीक है। तो कहने का मतलब ये है कि आपको, एक मिनट यहाँ पे, हाँ ठीक है, लेकिन अब अगर मैं इसको न्यू सर्कल के साथ डिफाइन करता हूं, यदि मैंने लिखा area A equal to new circle and let's see, अब कोई एरर नहीं है, शायद सिंटैक्स एरर अगर है तो हम देखते हैं एरिया मेथड में एरर, अच्छा ये देखिए आप, ये जो मेथड है Interface की बाय डिफॉल्ट कैसी है, पब्लिक, तो यहाँ पर मुझे इसके आगे क्या लिखना पड़ेगा, public, compulsory I need to write public, क्योंकि वो ये बोलेगा आप इसको ओवरराइट नहीं किए आपने, क्यों नहीं की है, क्योंकि आपने इसको पब्लिक नहीं बनाया है, तो कंपलसरी आपको इसको पब्लिक बनाना है। Now there is no error, लेकिन अभी मैंने मेथड कॉल नहीं की है, ये देखिए आप। लेकिन अगर मैं यहाँ पर मेथड कॉल करता हूं ए डॉट एरिया, तो मुझे अभी एरिया मिलेगा सर्कल का, और अगर मैं ऑब्जेक्ट चेंज कर दूंगा सर्कल की जगह, मैं यहां पर अगर लिख दूंगा रेक्टेंगल, तो मुझे एरिया मिलेगा रेक्टेंगल का, ठीक है। और जो डेटाबेस एक मैंने कॉन्सेप्ट बताया था, आप देखिएगा हमारे प्लेसमेंट रेडी कोर्स में, वहां पर मैंने एक दो तीन चार नहीं कम से कम दस एग्जाम्पल लिए हैं डेटाबेस कनेक्शन डिफरेंट टाइप से कैसे करेंगे हम, इस अलग अलग तरीके से मैंने एक्सप्लेन किया है कि जहां पर आपको Interface का कॉन्सेप्ट बहुत अच्छे से समझ में आएगा। एंड लेट्स सी, जो मैंने आपको एक चीज और बताई थी कि यदि मान लीजिए ये तो चलिए क्लास है, यदि आप अपनी क्लास की बजाय इसको किसी और Interface से भी इंप्लीमेंट करते हैं तो भी कोई प्रॉब्लम नहीं है। मतलब a class is implemented by more than one interfaces, कि एक ही क्लास को हम मल्टीपल Interface से भी इंप्लीमेंट कर सकते हैं और एक्सटेंड ये किसी एक क्लास से तो हो ही सकती है। गॉट माय पॉइंट? तो आई होप कॉन्सेप्ट समझ में आया है कि किस तरीके से हम Interface को यूज करेंगे, किस तरीके से हम Abstract Class को यूज करेंगे। ओके, तो चलिए फिर मुलाकात करेंगे नेक्स्ट लेक्चर में और बातें होती रहेंगी। तब तक के लिए टेक केयर, बाय बाय।